देश में एक तरफ Green Energy के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए बड़े-बड़े दावे किए जा रहे हैं और दूसरी तरफ हकीकत देखें तो बिजली के लिए कोयले पर निर्भरता लगातार बढ़ रही है। इसमें आगे और बढ़ोतरी होगी, ऐसे अनुमान भी तैर रहे हैं। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री RK Singh ने हाल में कहा कि देश में फिलहाल जो 49 Gigawatt की नई Coal पावर क्षमता तैयार हो रही है, उसमें 2030 तक 25 से 30 Gigawatt की नई क्षमता भी जुड़ेगी। यानी कोयले से ज़्यादा बिजली उत्पादन के लिए ज़्यादा कोयले की खपत करनी होगी। फिलहाल देश में बिजली के लिए कोयले की सालाना खपत 77.7 करोड़ टन के करीब है, जिसके 2030 तक बढ़कर 107 करोड़ टन पहुंचने का अनुमान है। यानी मौजूदा खपत के स्तर से 38% खपत बढ़ जाएगी। सर, फिर कोयले को खत्म करने का जो लक्ष्य था, जो बात थी, उसका क्या होगा?
यहाँ भारत एक अजीब सी दुविधा में फंस चुका है और कई तरीके की दुविधा है जिसे हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। हमने विस्तार से एक इकोनॉमिका में आपको बताया भी था कि कोयले से लड़ाई भारत हार रहा है इसकी शुरुआत में ही, जबकि भारत ने आगे बढ़कर ग्लासगो की समिट में, में आ, आ, उस सहमति पर हस्ताक्षर किए थे और लक्ष्य था कि भारत 2050 तक और यूरोप के देश 2030 तक कोयले पर आधारित थर्मल पावर को बाहर कर देंगे और उसकी जगह गैस, परमाणु ऊर्जा और बाकी रास्तों से गैस बनाई से बिजली बनाई जाएगी जो पर्यावरण को प्रभावित नहीं करेगी। पर यह जो योजना आई, जो सरकार की तरफ से भारत की पावर की 2030 तक की योजना लाई गई, ये तो बिल्कुल उल्टी है। भारत की अभी बिजली उत्पादन क्षमता 44% के आसपास मौजूदा उत्पादन क्षमता नॉन फॉसिल फ्यूल बेस्ड है, ये 60% हो जाएगी 2030 तक। भारत को कोयले पर और ज़्यादा उत्पादन, कोयले पर आधारित बिजली का उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा। ये हमें इस बात का संकेत देता है कि पिछले 3-4 सालों में हम जो भी सुन रहे थे रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में, गैस के मामले में, उसका सबका कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ा भारत में बिजली उत्पादन की व्यवस्थाओं पर। हम वही हैं जहां पर खड़े थे और बल्कि उससे और ज़्यादा कोयले के आयात पर निर्भर हो गए। इसकी दो बड़ी चुनौतियां हैं। पहली चुनौती तो ये कि भारत ने पिछले 3 साल में अपने आप को कोयले के आयात पर बड़े पर बड़े पैमाने पर निर्भर कर लिया है। हम अपने एनर्जी के सारे स्रोतों का इंपोर्ट करते हैं, चाहे वो कच्चा तेल हो या गैस हो, एलपीजी हो और अब तो और कोयला भी। तो अगर भारत की भविष्य की सारी बिजली उत्पादन क्षमताओं का विस्तार कोयले पर निर्भर है, 38% ज़्यादा कोयला चाहिए, तो ये खबर ऑस्ट्रेलिया, कनाडा के कोल निर्यातकों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि ये कोयला भारत इंडोनेशिया से, ऑस्ट्रेलिया से खरीदेगा। भारत इस साल भी का, काफ़ी कोयले का आयात कर रहा है, क्योंकि भारत में कोयले की आपूर्ति बिजली घरों के लिए पास पर्याप्त नहीं है। हम आपको बताते चलें कि बिजली मंत्रालय ने कोयला मंत्रालय से कहा है कि कोयले की कमी दूरी करने के लिए स्पेशल कोल कॉरिडोर्स बनाए जाएं, जिससे जिसमें रेलवे खदानों से कोयला लेकर बिजली घरों तक पहुंचाए। बहरहाल कोयले का आयात पिछले साल भी बढ़ा था, पिछले साल से ज़्यादा आयात इस साल हो रहा है। पर दूसरी बड़ी दुविधा यह है कि भारत सरकार ये कैसे निर्धारित करेगी कि यूरोप के बाजारों में उसके प्रोडक्ट कार्बन न्यूट्रल हो जाए, क्योंकि अभी हम एक नए टैक्स का सामना करने वाले हैं यूरोप में, जिसमें कि अगर आ, किसी प्रोडक्ट को बनाने में ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन होता है, पर्यावरण को प्रदूषण होता है, तो उस पर एक स्पेशल टैक्स लगाया जाएगा। अब यही वो दुविधा है जिसका सवाल का जवाब नहीं मिल रहा है। तो Green Energy की सारी बहसें और चर्चाएं सुर्खियों में एक तरफ हैं, वास्तविकता ये है कि हम पहले ज़्यादा कोयला खपा रहे थे, अब और ज़्यादा कोयले की खपत करेंगे बिजली की ज़रूरतों के लिए के लिए और भविष्य में अगर इलेक्ट्रिक वाहनों की और बाकी चीज़ों का प्रचलन बढ़ाया जाना है तो उनके लिए और ज़्यादा कोयले की ज़रूरत होगी।
ज़रूरत है,
और यही असंगति है कि बिजली से चलने वाले वाहनों में जो बिजली खर्च होगी वो कोयला को जला कोयले को जलाकर बनाई जाएगी।
बनाई जाएगी। बिल्कुल। आ, जिसका जिक्र किया अंशुमान जी ने, जिस इकोनॉमिकम का, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोयले की पूरी कहानी, कहाँ से ये शुरू हुआ था, कहाँ तक हम पहुँचे हैं, जिसकी विदाई होने लगी थी पूरी दुनिया में, कैसे वो वापसी कर रहा है, क्या कुछ पूरी दुनिया में घट रहा है, ना केवल भारत में, ये सब कुछ आप इस इकोनॉमिकम में जान सकते हैं।